एक, दो, तीन, चार, और boya के तीन चार ऐसे ही सेम माइक मैं फेंक चुका हूं। कोई माइक कैमरे में काम नहीं कर रहा है, कोई माइक स्मार्टफोन में काम नहीं कर रहा है। मतलब छह सात हजार रुपए बर्बाद होने के बाद I decided to search, research और जांच पड़ताल। तब कहीं जाके पता चला नकली माइक के पीछे का असली सच। किसी नए इंसान को इतनी आसानी से पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा रियल माइक है और कौन सा फेक माइक है। पर इस वीडियो में हम आपको इतने सारे डिफरेंसेस बता देंगे कि आप देखते ही पहचान जाएंगे कौन सा असली है कौन सा नकली। दोनों के बॉक्सेस को अगर हम देखें तो काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। रियल माइक के काफी हाईलाइटेड कलर्स हैं, सब कुछ डिसेंट वे में बिल्कुल प्रोफेशनली तरीके से लिखा हुआ है। फेक वाले माइक में काफी डल और फेडेड कलर्स देखने को मिलते हैं। दोनों बॉक्स पे जो इमेज लगी हुई है उसमें काफी डिफरेंस देखने को मिलेगा अगर आप थोड़ा गौर से देखेंगे तो। ऐसा लगता है रियल वाले माइक की जो इमेज है उसकी फोटो स्टेट करके फेक वाले माइक के बॉक्स पे चिपका दी हो। नेक्स्ट बारकोड, रियल वाले माइक के बॉक्स पे जो बारकोड है काफी प्रोफेशनल वे में लगा हुआ है, वहीं पर फेक माइक के ऊपर सब कुछ लाइक उबड़ खाबड़ सा पड़ा हुआ है। लेफ्ट साइड से भी दोनों बिल्कुल सेम है, बट जो कलर है वो रियल वाले में थोड़ा प्रोफेशनली मतलब हाईलाइटेड कलर है। राइट साइड में भी दोनों बिल्कुल सेम है, थोड़ा कलर का फर्क है, बट नीचे की साइड अगर आप देखेंगे तो दोनों माइक में boya लिखा हुआ है, बट फेक माइक में boya के ऊपर आपको रजिस्टर्ड मार्क देखने को मिल जाएगा, but in real mic there is no registered sign Boya के ऊपर। बैक साइड में सब कुछ सेम है, like features, specifications, all things are same, but जैसे ही नीचे की साइड में आप जाएंगे डिफरेंस क्लियरली आपको नजर आ जाएगा। इवन जो बारकोड है इसके नीचे ये जो सीरियल नंबर एक लिखा हुआ है दोनों में बिल्कुल सेम है, पर रियल माइक के ऊपर एक्स्ट्रा डिटेलिंग मिलती है, लाइक इंपोर्टर, एक्सपोर्टर, मैन्युफैक्चरर और डिटेल्स, पर फेक माइक पे ये सब कुछ नहीं मिलता। लेकिन हो भी सकता है क्योंकि एक स्लिप बनाकर चिपकाने में कितना टाइम लगता है, पर हम सच्चाई को सामने लेकर आएंगे। अगर इस स्लिप को मैं रिमूव कर दूं तो सारी चीजें आपको क्लियरली समझ में आ जाएंगी, रियल एंड फेक के बीच का डिफरेंस। लेकिन सच्चाई अभी बाकी है मेरे दोस्त। दोनों के बॉक्स में बिल्कुल सेम डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, like warranty card, user guide and Boya tag, but you can easily notice the difference. Tag दोनों के बिल्कुल डिफरेंट है। फेक वाले पे उल्टी सीधी चाइनीज भाषा लिखी हुई है, बट ऑन असली tag everything is mention in decent way, but on back clearly पता कर सकते हैं कि कौन सा असली है कौन सा नकली। लेकिन और भी काफी सारे डिफरेंसेस बाकी हैं, क्योंकि जब इतना सब कुछ चेंज कर सकते हो तो एक टैग को चेंज करने में कितना टाइम लगेगा। यूजर मैनुअल भी बिल्कुल दोनों की सेम है, but on ninth page there is a diagram जहां कलर कॉम्बिनेशन दोनों का डिफरेंट है, and same thing you will notice on page number 14।
तो यहाँ से भी आप चीज़ें क्लियर कर सकते हैं। वारंटी कार्ड दोनों का सेम है, बट प्रिंटिंग में आपको थोड़ा सा फ़र्क ज़रूर नज़र आएगा। Inside both are same, but front side से लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट साइड में प्रिंट कर दिया है। एसेसरीज भी दोनों में बिल्कुल सेम है, पर हाँ कभी कभी फेक वाले माइक की जो बिल्ड क्वालिटी है थोड़ी सी डल मिल जाती है, पर हर बार एसेसरीज के बेसिस पे कौन सा रियल है कौन सा फेक है ये पता कर पाना मुश्किल है। दोनों माइक्रोफोन्स की बिल्ड क्वालिटी ऑलमोस्ट सेम है, पर चोर कितना भी शातिर क्यों ना हो, कुछ ना कुछ एविडेंस तो छोड़ जाता है। कंडेंसर की क्वालिटी में फ़र्क तो है, पर पता कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। boya की ब्रांडिंग के नीचे कैमरा, स्मार्टफोन ऑन ऑफ का जो ऑप्शन है वहाँ पे आपको फ़र्क पता चल जाएगा, क्योंकि जो रियल वाला है उसमें थोड़ा सा बोल्ड और डिसेंट वे में लिखा हुआ है, बट फेक वाले में अल्फ़ाबेट्स हैं काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल हैं। बट रियल माइक के बैक साइड पे आपको क्यू आर स्टिकर मिल जाता है, लेकिन जो फेक वाला माइक है उसके पीछे आपको कोई भी क्यू आर स्टिकर देखने को नहीं मिलता। कंडेंसर ओपन करने के बाद भी काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो सकती हैं। लाइक रियल वाला माइक का जो कंडेंसर है, जब आप इसे ओपन करते हैं तो इसमें एक सेल को बाहर निकालने के लिए कपड़े की एक स्ट्रिप दी गई है और देखने में भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। बट फेक माइक में ऐसा कुछ भी नहीं है और काफ़ी सस्ती बिल्ड क्वालिटी लगती है इनसाइड से। दोनों माइक के जो कंडेंसर है उनके ऊपर डिज़ाइन बनाई गई है। ये जो हल्के हल्के डॉट्स हैं इससे भी हम पता कर सकते हैं दोनों के बीच का डिफरेंस। लाइक जो रियल वाला माइक है इसके डॉट्स काफ़ी छोटे हैं एज कंपेयर टू फेक वाला माइक्रोफोन, तो you can easily notice difference. दोनों के जो पाउच हैं इनकी भी बिल्ड क्वालिटी ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा बहुत फ़र्क है। अगर मतलब दो माइक आपके हाथ में होंगे असली नकली दोनों तो, तो आप देख के पता कर सकते हैं, अदरवाइज पता कर पाना बहुत मुश्किल है। तो एसेसरीज़ के बेस पे, इसके पाउच के बेस पे, या फिर जो बिल्ड क्वालिटी है उसके बेस पे, या फिर बॉक्स के बेस पे हर बार असली और नकली का पता कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। पर हमारे पास में दो और खतरनाक वाले ऑफिशियल तरीके हैं पता करने के। रियल माइक से ये स्टिकर रिमूव करने के बाद में इस क्यूआर कोड को अगर आप स्कैन करोगे तो ये डायरेक्टली आपको boya की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंचा देगा। 16 डिजिट का जो सिक्योरिटी कोड होता है वो डालने के बाद में इंक्वायरी पर क्लिक करने के बाद वेरीफाई हो जाएगा एंड it means आपका माइक ओरिजिनल है। दूसरा तरीका है boya की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप ऑथेंटिकेट कर सकते हैं कि आपका जो माइक है ओरिजिनल है या फिर फेक है। अगर आपका माइक फेक हुआ तो फिर चीज़ें काम नहीं करेंगी। वैसे अगर आपको boya का ओरिजिनल माइक खरीदना है तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से खरीद सकते हैं। लेकिन हाँ, जब आप उस पर क्लिक करके Amazon की वेबसाइट पे पहुंचेंगे तो और भी सजेशन में काफ़ी सारे सेलर्स आते हैं, तो उन पर नहीं जाना है क्योंकि Amazon से ऑलरेडी मैं छः से सात फेक माइक मैं खरीद चुका हूँ। तो फोटो कार्ड डॉट इन करके एक Amazon पर सेलर हैं, तो मैंने वहीं से खरीदा था। जेन्युइन प्रोडक्ट आया है मेरे पास में।
और अच्छे तरीके से मेरे फ़ोन और डीएसएलआर दोनों में काम कर रहा है। फेक माइक का यही काम होता है, क्वालिटी काफ़ी डल होती है, साउंड क्वालिटी, और अगर फ़ोन पे काम करेगा तो डीएसएलआर पे नहीं करेगा, डीएसएलआर पे करेगा तो पीसी पे नहीं करेगा। बट ये आपका smartphone, DSLR, camcorder, audio recorder, PC, मतलब दुनियादारी की सभी चीज़ों पे जो जो सपोर्टेबल है, मतलब कंपेटेबल है जिसके साथ में, उन सभी पे ये काम करता है। और हाँ, एक चीज़ और, जो लोकल वाला माइक्रोफोन है उसमें नॉइस कैंसिलेशन नहीं होता है, बट रियल वाले माइक में नॉइस कैंसिलेशन होता है। तो सारी चीज़ें ऑलमोस्ट I think clear हो चुकी हैं। सब्सक्राइब कर दो चैनल को। Bye bye.